हाय एवरीवन, कैसे हो आप सब? I hope आप खुश होंगे, स्वस्थ होंगे और मस्त। और मेरी तबीयत ठीक है और गला पहले से बहुत ठीक महसूस कर रही हूँ, अच्छा लग रहा है, बोल पा रही हूँ। तो मैं आज फिर से एक रीडिंग लेके आई हूँ, लेकिन गला प्रॉपर इतना सही नहीं हुआ है। ओके, आ, तो प्लीज़ आप एडजस्ट करने की कोशिश करना, ठीक है। और thank you, thank you so much. इतना आप लोगों ने मुझे रेमेडीज़ बताई, मेरे लिए प्रेयर की, मुझे हीलिंग भेजी, उसके लिए तहे दिल से शुक्रिया। और इसी तरीके से मुझे बस प्यार करते रहो और प्रेयर करते रहो और मोटिवेट करते रहो। Thank you, thank you so much. Okay, गला मेरा अभी भी थोड़ा सा खराश है अभी, तो कोई बात नहीं, वो तीन चार दिन में बिल्कुल ओके हो जाएगा। ओके, तो मैं आज रीडिंग करने वाली हूँ कि आपकी कौन सी भक्ति का फल आपको मिलने वाला है। ओके, देखो फ्रेंड्स, भक्ति ज़रूरी नहीं है कि हम ईश्वर की ही भक्ति करें। ओके, आ, या ईश्वर की ही हम आ, भजन कीर्तन इन सब में हम लगे रहें। भक्ति वो होती है जो किसी भी काम को प्योर इंटेंशन के साथ किया जाता है, एक सच्चाई के साथ किया जाता है, एक उसमें किसी आ, अपना कोई स्वार्थ नहीं जुड़ा होता है, उसमें हमारी कोई आ, कहते हैं ना लोभ लालच नहीं होता है उस काम में। आ, मेरे कहने का मतलब आप समझ रहे होंगे कि भक्ति क्या है। अब भक्ति नाना प्रकार की भक्तियाँ होती हैं, ठीक है। ईश्वर कहाँ से खुश होता है? जो जिसे सच्चे दिल से प्योर इंटेंशन के साथ किया जाता है। अब वो भक्ति काम भी हो सकती है, भगवान की पूजा पाठ भी हो सकती है, कुछ भी हो सकता है। मैं एक्सप्लेन इसीलिए कर रही हूँ ताकि आप समझ जाओ। ज़रूरी नहीं है, मैं फिर बता रही हूँ, ज़रूरी नहीं है कि आप ईश्वर के मार्ग पर ही हो। मैटर ये करता है कि आप जो कुछ भी कर रहे हो वो किस भावनाओं के साथ कर रहे हो, किस अंदाज से कर रहे हो और क्यों कर रहे हो। ओके, I hope आप मेरी इस चीज़ को समझ गए होंगे। तो मेरा रीडिंग का थीम यही है और टाइमलेस रीडिंग है, जनरल रीडिंग है, आप इसको कभी भी देख सकते हो। ओके, और समझने की कोशिश करना। और जिसे भी personal reading चाहिए, मैंने अपना WhatsApp number description box में मेंशन कर रखा है, वहाँ से आप देख सकते हो। ठीक है, तो मैं रीडिंग स्टार्ट करती हूँ। इसमें ये collective reading है, कोई पाइल चूज़ करने की कुछ भी ज़रूरत नहीं है, सिर्फ आप अपनी अपनी सिचुएशन से मैसेज को लेने की कोशिश करना। और नहीं मैच होते हैं तो कोई बात नहीं। रीडिंग होती है पास्ट, प्रेजेंट एंड फ्यूचर, उसका मिक्सचर किया जाता है।
जो चीज़ें पास्ट से जुड़ी है उसे पास्ट से ले लो, जो प्रेजेंट में उसे प्रेजेंट से ले लो। जो हो रहा है कि ये नहीं है, आगे के बारे में है, तो उसे फ्यूचर से आपको कनेक्ट करना है। ओके, तो थोड़ा सा अपने आप को ओपनली समझने की यहाँ पर ज़रूरत है, बिलीव करने की ज़रूरत है, फेथ करने की ज़रूरत है। तो मैं चलती हूँ रीडिंग की तरफ कि ईश्वर आपकी कौन सी भक्ति का फल आपको देने वाले हैं। आप भी सब पॉजिटिव रहना, ठीक है। Angel Michael universe, thank you so much. कौन सी भक्ति का फल आपको मिलने वाला है? मेरे भक्ति का फल, मेरे कौन सी भक्ति का फल आपको मिलने वाला है? मैं सभी कार्ड्स निकाल लेती हूँ, उसके बाद आपको मैं बताऊंगी, ठीक है। Knight of Wands, King of Pentacles, Two of Wands, Two of Swords, and Ace of Swords. Thank you, universe. Thank you so much. Disappointment, Intensity, completions, balance, miracles. देखो यहाँ पर सबसे मेले, पहले मुझे इंट्यूटिवली मैसेज आपके लिए यही मिल रहा है कि अभी तक आपको शायद आपकी आ, किसी किसी के लिए देखो कैरियर में, आ, कैरियर से देख रही हूँ मैं, किसी की स्पिरिचुअलिटी में देख रही हूँ मैं यहाँ पर, ठीक है। और किसी किसी को खुद से, जैसे कहते हैं ना, खुद से जुड़ने में, खुद को समझने में टाइम लगता है, ठीक है। कभी-कभी क्या होता है ना कि हम खुद को ही नहीं समझ पाते हैं कि एक्चुअल में हम किस मझधार में हैं, कहाँ पर खड़े हैं, हमें जो भी सिचुएशन बन रही है उसमें कैसे डिसीज़न लेना है, कैसे एक्शन लेना है, कैसे आगे की तरफ बढ़ना है, ठीक है। तो ये, ये किसी की सिचुएशन मैं यहाँ पर बता रही हूँ कि जैसे हम कभी-कभी हम एक दो चीज़ों में हम अटक जाते हैं, ठीक है। दो चीज़ें हमारे सामने ऐसी आ जाती हैं कि वहाँ पर हम शायद ना एक्शन ले पाते, सिचुएशन को जैसे कहते हैं ना हम अपने अकॉर्डिंग समझ ही नहीं पाते, बैलेंस ही नहीं कर पाते हैं। लेकिन होता क्या है वहाँ पर कि हम वही रास्ते हम अपने ये डिसीज़न ना लेने की वजह से हम अपने रास्ते खुद ही ब्लॉक कर लेते हैं, ठीक है। कभी-कभी ऐसा फील होता होगा कि आप आगे की तरफ नहीं बढ़ पा रहे हो, एक्शन नहीं ले रहे हो, कुछ समझ में नहीं आ रहा है करियर के बारे में, अपने जीवन के बारे में, ठीक है। क्योंकि किसी की एनर्जीज को शायद आप पिक कर लेते हो, किसी के गुस्से को, किसी किसी का मैं यहाँ पर ये देख रही हूँ कि आप अपनी ही चीज़ों के साथ जगलिंग करते रहते हो, आप अपनी ही दुविधा के साथ यहाँ पर जगलिंग करते रहते हो, ठीक है। तो अब मैं भक्ति की बात करूँ यहाँ पर, तो भक्ति आपकी यही थी कि आपने कभी भी, चाहे किसी भी परेशानी में आप क्यों ना रहे हो, कितना भी आपने अकेलापन क्यों ना फेस किया हो, कितना भी आप मतलब अकेले बैठकर रोए क्यों ना हो, दुविधा में क्यों ना रहे हो, किसी का गुस्सा सहन किया हो या किसी के ज़रूरत से ज़्यादा जब हमारे ऊपर कोई एनर्जी हावी होने लगती है तो वहाँ पर हम बैलेंस नहीं कर पाते, ठीक है। तो इतना सब कुछ होते हुए भी एक सिचुएशन थी कि शायद आप बैलेंस नहीं कर पा रहे थे, लेकिन आपकी जो भक्ति थी ना, अब आपकी भक्ति में बताऊं कि आपके अंदर कहीं ना कहीं एक स्पिरिचुअलिटी, आपकी इंट्यूशन, आपकी अंतरात्मा कहीं ना कहीं आपको गवाही नहीं देती थी कि आप इन सब चीज़ों में अटके पड़े रहोगे। कहीं ना कहीं किसी कोने से आपको आवाज़ तो आती होगी कि आपको इस सिचुएशन से बाहर निकलना है, आगे की तरफ बढ़ना है, एक्शन लेना है, इस दुविधा में फंसकर नहीं रहना है। अब ये आपकी एक भक्ति ही तो थी, एक प्योर, एक सच्चाई के साथ आप अपने जीवन में आगे बढ़ना चाहते थे।
एक अपने आप को एक अंधेरे काले कुएँ से अपने आप को बाहर निकालना चाहते थे, अपनी ज़िंदगी को एक ऐसा करना चाहते थे कि जहाँ पर कोई कन्फ्यूज़न नहीं है, जहाँ पर कोई दुख नहीं है, कोई निराशा नहीं है, जहाँ पर सिर्फ सच्चाई है, प्रकाश है, उजाला है, जहाँ पर कोई मतलब एक कोई ऐसी एनर्जीज नहीं है जो आपको रोक कर रखेगी या बांध कर रखेगी। कोई ऐसी कोई ऐसी मटेरियलिस्टिक चीज़ों का भी दबाव आपके ऊपर ना रहे। आप कहीं ना कहीं ये जो मटेरियलिस्टिक चीज़ें होती हैं, ठीक है, हमारे अंदर जो एक दुविधा होती है, देखो इस भूमंडल में, इस पृथ्वी पर अगर हम भौतिक सुख सुविधाओं में फंसे रहते हैं ना, तब तक हम अपने आप को कभी नहीं जान सकते, कभी नहीं पहचान सकते। लेकिन आपकी, आपकी भक्ति यही थी कि मुझे कहीं ना कहीं अपने आप को ढूंढना है, अपने आप को टटोलना है। आपको पता था कि जो मैं अपने आप को इतना कमज़ोर या अपने आप को इतना निराश फील कर रहा हूँ, मैं एक्चुअल में ऐसा नहीं हूँ, ठीक है। मेरी यात्रा कहीं और है, मेरी जर्नी कहीं और है। क्योंकि आप अपनी जर्नी को है ना एक सच्चाई के साथ जीना चाहते थे, अपने जीवन को, अपनी ज़िंदगी को एक सच्चाई के साथ जीना चाहते थे। किसी नेगेटिविटी या नकारात्मकता या किसी के परेशान करने से, किसी का इंटरफेयर करने से आपकी लाइफ में जो भूचाल आ जाता है वो आपको मंजूर नहीं था। चाहे आप अकेले हो लेकिन खुश हो, आपको आपकी लाइफ ऐसी चाहिए। ये आपकी एक भक्ति ही थी कि आप है ना अपने इस सिचुएशन से निकलने का एक कहते हैं ना मार्ग ढूंढना, एक रास्ता ढूंढना, एक समस्या का हल निकालना, अपने आप को बैलेंस करना और प्लस अपने आप से जुड़ना। बहुत ज़्यादा डिसअपॉइंटमेंट, कंप्लीशन, ठीक है, यहाँ पर एक आपकी एक आपके अंदर नकारात्मकता जब तक ही हावी हो रही थी कि जब तक आप अपनी सच्चाई के साथ नहीं जुड़े थे। आप अपनी, आपके अंदर जो भक्ति की मैं बात करूँ ना, आपकी भक्ति आपकी सच्चाई है, आपकी प्योरिटी है।
जब आप अपनी सच्चाई से, मतलब आप अपने मार्ग में जो कुछ भी करोगे अपने करियर में, ठीक है, चाहे अपनी स्पिरिचुअलिटी में ले लो या अपने करियर में ले लो या अपनी पर्सनल लाइफ में कह लो, अगर आप सच्चाई से रहोगे, आपका अंतरात्मा क्या बोलती है, अपनी दिल की सुनोगे, तब तब आपको आपकी लाइफ में मिरेकल्स होते हुए नजर आएंगे। क्यों? क्योंकि आप है ना बहुत प्योर हो, सच्चे हो। जब आप अपने ऊपर विश्वास नहीं करोगे, एक कंफ्यूजन आपको अपने ऊपर बन जाएगा। वहाँ पर सोच लेना कि आप कहीं ना कहीं डगमगा रहे हो आप अपने रास्ते से। फिर वो आपकी वो डगमगा है ना, वो डमाडोल स्थिति वो तभी बनेगी आपके साथ कि जब आप अपने ऊपर विश्वास नहीं करोगे, अपनी इंट्यूशन को फॉलो नहीं करोगे। आपकी भक्ति पता है क्या है? आपकी भक्ति यही है कि आपकी आप आप है ना बहुत प्योर सोल। एक से सबसे बड़ी बात मैं बताऊं कि आपके अंदर बहुत प्योरिटी है, बहुत सच्चाई है, लेकिन आप क्या हो, आप दूसरों की वजह से और इन भौतिक सुख सुविधाओं की वजह से आप अटक जाते हो। ऑब्वियसली हम यहाँ रहते हैं, हमें हर चीज़ की ज़रूरत पड़ती है, पैसे की ज़रूरत होती है, प्रॉपर्टी, हेल्थ भी सही होना चाहिए, मिनिमम पैसा भी होना चाहिए, मैं मानती हूँ, लेकिन इतना भी उन सब चीज़ों में अपने आप को ना फंसाओ कि आप अपनी सच्चाई को भूल जाओ, आप अपनी प्योरिटी को भूल जाओ, क्योंकि आपकी सच्चाई आपकी भक्ति है। जितना आप अपनी सच्चाई पे अड़े रहोगे, जितना ज़्यादा आप अपनी अंतरात्मा की सुनोगे, उतनी ही ज़्यादा आप अपने रास्ते को साफ करते हुए चले जाओगे आप आगे की तरफ। कभी भी किसी के कारण दुखी परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। दूसरों से मीन्स चाहे वो आपका करियर ही क्यों ना हो, चाहे आपका खुद का ऊपर विश्वास ही क्यों ना हो, कहीं पर भी आप डगमगाते हो, परेशान होते हो, सिर्फ अपनी अपनी अंतरात्मा की सुनो यहाँ पर। फिर देखो आपकी लाइफ में कैसे मिरेकल्स होते हैं और फिर आपको कैसे क्लियरिटी यहाँ पर मिलती है। ये आपकी भक्ति थी और आपने किया भी है ऐसा, मैं ये नहीं कहती कि आपने नहीं किया है, आपने बहुत हद तक ये आपकी भक्ति थी, क्योंकि आप जानते थे कि आप सच्चे हो, ईमानदार हो। लाख आप कितनी परेशानी में हो, कितने अकेला फील कर रहे हो, कितना निराश हो रहे हो, कोई आपके सपोर्ट में नहीं आ रहा है, कोई कोई दुविधा को सॉल्यूशन सॉल्यूशन जो इसका हल करने वाला कोई नहीं है, लेकिन आप ही के अंदर सब कुछ आप ही के अंदर है, आप हर चीज़ को क्लियर कर सकते हो।
यहाँ पर मैं बार बार आपको बोल रही हूँ कि भक्ति की आवश्यकता ही नहीं है। देखो, जिसके अंदर सच्चाई होती है ना, वो ईश्वर के सामने ना हाथ जोड़कर खड़ा हो जाए ना, वो एक मिनट में ईश्वर पकड़ता है उसको। आपको करना क्या है बस, या आपने किया भी है कि सारे बंधनों से मुक्त कर दो आप अपने आप को। किसी भी बंधन में आपको बंधने की या जकड़ने की ज़रूरत ही नहीं है। कोई कंफ्यूजन होता है उसको बैलेंस करने की कोशिश करो। निराश हताश होने की या अकेले में बैठने की या दुखी परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। आगे के लिए प्लानिंग करो, फिर देखो आपकी लाइफ में एक्शन लोगे तो मिरेकल्स होंगे। ये आपकी भक्ति का यही फल है कि आपने बस थोड़ा सा विश्वास करना है आपको अपने ऊपर, और आपने किया भी, ऐसा नहीं है, विश्वास भी किया है, और आपको आपने अपने आप को कभी-कभी सिचुएशन ऐसी आ जाती है कि कभी आप अपने आप को कमज़ोर समझ लेते हो, कभी बहुत ही स्ट्रॉन्ग समझ लेते हो, ठीक है। तो आपकी भक्ति इतनी, आपकी आपकी भक्ति क्या है, आपकी सच्चाई है, बस मैं इतना जानती हूँ यहाँ पर कि आप बहुत जल्दी ईश्वर से कनेक्ट होते हो, और जब आप अपनी सच्चाई से जुड़ जाते हो तब आपकी लाइफ में मिरेकल्स ज़रूर होते हैं, ठीक है। भक्ति की मैं बात करूं तो आपकी भक्ति आपकी सच्चाई है, आपकी प्योरिटी है, आपकी आत्मा है। आपकी आत्मा में खुद इतनी स्ट्रेंथ है, इतनी ताकत है, वो सब कुछ जानती है, वो सब कुछ समझती है। तो उसके ऊपर विश्वास करो, अपनी इंट्यूशन को फॉलो करो, अपने आप को बैलेंस करो, और तब देखो आपकी भक्ति, आपकी सोल, उसके अंदर बहुत स्ट्रेंथ है और बहुत पावरफुल सोल है आपकी, वो क्या से क्या कर सकती है, ठीक है। मैं यहाँ पर ओशो से लूँगी card. Thank you universe, thank you so much. की भक्ति।
जब जब आप अपने ऊपर विश्वास करोगे ना, कभी भी, मैं एक बात बता दूं आपको, कभी भी आप अपनी चाहे स्पिरिचुअलिटी में ले लो, चाहे अपने करियर में ले लो, या खुद अपने आप पे ले लो, जब जब आप शक करोगे ना, अपने ऊपर डाउट करोगे, वहाँ पर आप फिर थोड़ा सा इनबैलेंस हो जाओगे। और आप अपने ऊपर विश्वास करोगे, कॉन्फिडेंस बना कर रखोगे, जब आप रहोगे ना, पॉजिटिव एनर्जी में रहोगे आप, तो वहीं पर आपको रास्ते खुद ब खुद डालते हुए नज़र आएंगे और वही आपके मिरेकल्स आपकी लाइफ में होंगे वहाँ पर। अपनी इंट्यूशन को सुनो, आपकी सोल बहुत प्योर है, उसको सब पता है, वो आपको रास्ता ज़रूर दिखाएगी, क्लियर करेगी आपकी हर परेशानी को। सिर्फ आपको खुश रहने के लिए बोला जा रहा है। जितना ज़्यादा आप खुश रहोगे उतने आप अपनी अंतरात्मा की सुन पाओगे, उसको क्लियर कर पाओगे। Ordinates, participants, sharing, past lives, isolation, my God. आप है ना, आप अपने आप को आ, जैसा समझते हो ना, ऐसे हो नहीं आप। आप अपने ऊपर शक करते हो, आप अपनी भक्ति के ऊपर शक करते हो, जबकि आप ऐसे हो नहीं। मैं एक बात बता दूं आपको फ्रेंड्स कि पास्ट में आपने, आपकी भक्ति की मैं बात करूँ ना आपकी, तो आपने पास्ट लाइफ में, पास्ट में मतलब पास्ट में अभी जो बीत गया है, बीता हुआ कल, उसमें जितने भी आप परेशान हुए हो, रोए हो, एक को कहते हैं ना दिल से रोना, जिसे कहते हैं दिल से रोना, एक कंफ्यूज रहे हो, बहुत बर्डन लिया है आपने अपने ऊपर, तो ये वो क्यों? क्योंकि आपके अंदर बहुत प्योरिटी, मैं बार बार वही बोल रही, प्योरिटी थी, सच्चाई थी, क्योंकि आप बहुत प्योर थे, लविंग थे, केयरिंग थे, दूसरों को मतलब अपने जैसा समझना और अपने जैसा ही ट्रीट करना यहाँ पर।
<coughs> ओके, तो ये जब कहते हैं ना कि हमारी कभी-कभी ईश्वर पता है क्या होता है, ईश्वर हमारा भगवान कभी-कभी हमारी परीक्षा लेता है। ओके, क्या भक्ति, अब ये आपकी भक्ति थी कि आप है ना आ, दूसरों को हमेशा आपके पास जो भी चीज़ें हैं उसे आप शेयर करना, आपके पास चाहे कितना चाहे कुछ भी है आपके पास, चाहे फ्रूट है, चाहे ड्रेसेस है, चाहे एडवाइस देना, कुछ भी हो, आप उसको शेयर करना, मतलब अपनी हर चीज़ को शेयर करना, ये आपने किया है, ठीक है। लेकिन बदले में क्या है ना, आपको कुछ एक कहते हैं ना दिल से, एक जहाँ हमारा दिल रहता है कि हाँ मैंने सच्चे दिल से किसी को कुछ किया है, सच्चे दिल से किसी को प्यार किया है, सच्चे दिल से अपने को किसी को माना है, ठीक है। तो यहाँ पर वो हुआ नहीं है, लेकिन फिर भी आपने अपना हंड्रेड परसेंट दिया, हंड्रेड परसेंट अपना, अपने आप को प्रूफ किया, ये आपकी भक्ति थी, ठीक है। अब आपको क्या है ना, आपने अपनी तरफ से पास्ट लाइफ में चाहे ईश्वर ने आपके कितने भी एग्ज़ाम क्यों ना लिए हों, या एग्ज़ाम मतलब जो कुछ भी आपके पास्ट लाइफ में ऐसा बीता हुआ कल आपका बहुत ऐसा टाइम था कि जिसे आप याद भी नहीं करना चाहते, और मैं सॉरी मैं बताना भी नहीं चाहती कि किस, किस पास्ट से आप निकले हो। तो एक भक्ति, आपकी कौन सी भक्ति का फल यहाँ पर मिल रहा है? आपका, आपका जो प्रेम था, आपका जो स्वभाव था, आपका जो नेचर था, ठीक है, सबके लिए कुछ ना कुछ करना, और बदले में शायद कुछ नहीं मिला, वो लोगों से नहीं मिला, नहीं कुदरत से आपको बहुत कुछ मिलने वाला है, आपके ईश्वर से आपको बहुत कुछ यहाँ पर मिलने वाला है, ठीक है। तो ये आपकी भक्ति थी और उसका फल आपको क्या मिलेगा पता है? कि जो भी आपने फेस करा है, जो भी आपने फेस करा है ना, चाहे आपने पास्ट में जो कुछ भी आपने किया है, वो पहली बात तो ये कि वहाँ से आप बहुत बैलेंस हो रहे हो।
सब कुछ ठीक हो रहा है यहाँ पर, क्योंकि कहते हैं ना कि ईश्वर हमारी परीक्षा लेता है, ठीक है, एग्ज़ाम लेता है वो हमारा, कि देखते हैं ये बच्चे, ये मतलब उसको तो पता तो है सभी, ईश्वर को तो सब पता रहता है इसका स्वभाव कैसा है, लेकिन ये कब तक, कब तक ऐसा रहता है। मैं अगर इस सिचुएशन में ये अ-, मतलब अपने अच्छे वक्त में तो है ही ऐसा, क्या ये अपने बुरे वक्त में भी ऐसा ही रहता है? तो ये आपकी जो भक्ति थी ना, आपने अपने बुरे वक्त में भी, बल्कि और पहले से भी और ज़्यादा आपने अपने आप को और चेंज करा, अपने आप को और बदला। तो ये भक्ति थी आपकी और उसका फल आपको यहाँ पर ये मिलने वाला है कि आपका वापस आप अपने उसी जोन में आ रहे हो जहाँ पर आपको एक, एक ऐसे रास्ते पर आपको कुदरत ले जाना चाहता है, ईश्वर ले जाना चाहता है, जहाँ पर आपकी हर चीज़ बैलेंस हो सके, जहाँ पर आप खिल सको, हंस सको, मुस्कुरा सको। और आपको कुदरत, ईश्वर आपको इतना देना चाहता है, इतना देना चाहता है कि आपके पास कभी भी किसी चीज़ की कमी महसूस ना हो आपको, क्योंकि आपकी भक्ति पता यही थी। एक तो उप-, एक तो आप बहुत, एक वो कहते हैं ना, जैसे माँ क्या होती है, हमारी माँ सबको समेट के रखती है, किसी का दुख दर्द सहन नहीं होता है, किसी की पीड़ा उसे सहन नहीं होती है, उसको सब पता होता है किसके पास कितना है, किसने पे, एक न्याय करना, सबके साथ न्याय करना, उसको सब पता रहता है माँ को। कहीं ना कहीं आपने एक, मैं पास्ट में आपने अपनी एक ईमानदारी, एक ममता भरा, एक माँ का रोल अदा करा है। <coughs> और जब कहते हैं ना कि हम किसी भक्ति से जब जुड़ जाते हैं ना, और उस भक्ति में हम अपना हंड्रेड परसेंट देते हैं, हम अपने आप को एक, हम अंदर से जो हैं, हम कितने प्योर हैं, हम कितने सच्चे हैं कि कोई भी काम हमने स्वार्थ से नहीं करा है, प्योर इंटेंशन के साथ किया है, ठीक है, ईमानदारी से किया है, लगन से किया है, पूरी मेहनत से करा है, पूरा समय दिया। और जब हम, जब वो कहते हैं ना कुदरत के, हाँ बस बच्चे, आपने अपनी भक्ति का एक, मुझे एक, मैंने देखा कि आप अपनी भक्ति में किस तरीके से लीन थे।
आपने बहुत कुछ अपनी लाइफ में शायद पीछे की तरफ छोड़ दिया है, ठीक है, क्लीन करी है, जो कुछ गवा भी दिया था उसको एक्सेप्ट भी करा है आपने, ठीक है। तो आपका कर्मा यही था कि भक्ति का कौन सा फल आपको मिलने वाला है कि जो भी परेशानियां थी, दुख थी, तकलीफ थी, वो अब आपकी बैलेंस हो रही, क्योंकि पास्ट लाइफ बीता हुआ कल, clean to the past, past में जो भी आपके दुख दर्द पेन थे सब बराबर हो रहे हैं, यहाँ पर इक्वल किया जा रहा है। और वापस जब कहते हैं ना कि जब हम किसी जर्नी पर चलते हैं, किसी जर्नी पर होते हैं, ईश्वर हमारी परीक्षा लेता है, तो वो पूरा करके वापस आप अपने घर की तरफ आ रहे हो, ठीक है। हंसते खेलते मुस्कुराते बैलेंस हो रहे हो आप, ठीक है, क्योंकि आप ये हो शेयरिंग, देख रहे हो इसको आप, ये भक्ति है आपकी कि आप एक जर्नी पे थे, जो भी दुख तकलीफ मिली उसको क्लीन कर दो, रिलीज कर दो आप कि हाँ आपके साथ जो कुछ भी हुआ वो एक भगवान आपकी परीक्षा ले रहा था, भगवान आपके नज़दीक था, वो आपको देखना चाहता था। एक तरफ आप बहुत इमोशनल थे और एक तरफ आप बहुत स्ट्रांग भी थे। आपने जो बीता हुआ कल है, परीक्षा कोई भी इतनी आसान नहीं होती है। हर परीक्षा में हमें बहुत मेहनत करनी पड़ती है, समय लगाना पड़ता है, बहुत पेन हमें लेना पड़ता है, ठीक है, एक डिसीज़न लेना पड़ता है, एक्शन लेना पड़ता है, और वो आपने किया। आपने अपनी भक्ति में किसी तरह की कोई कमी नहीं रखी, अपना हंड्रेड परसेंट आपने ईश्वर को दिया है। हम्म। <coughs> इनकी एंट्री हुई थी भाई आपकी लाइफ में, ठीक है। स्ट्रेजिटी, फर्स्ट चक्र आर्कएंजल माइकल, अटैचमेंट, ये देखो कि जब हम है ना, ईश्वर ने आपकी जो भक्ति थी आपकी, कि आप कहीं बहुत बुरी तरीके से आप जकड़े हुए थे, ठीक है, एक एक अटैचमेंट था आपका। अटैचमेंट भी कहूँगी या समय भी कह लूँगी उस चीज़ को मैं, ठीक है, कि जब आ, समय हमारे लिए रुक जाता है, और समय रुकता कहाँ है कि जब हमें एक साइकिल कंप्लीट करनी पड़ती है, और जब हमारा समय रुक जाता है ना, फिर क्या होता है हमारे साथ, हमें हर तरीके से अपने आप को प्रूफ करना पड़ता है। हमारे कुदरत ईश्वर हमें पल पल ऐसे आ, ऐसे रास्ते पर लाके खड़ा करता है जहाँ पर हम और स्ट्रोंग हो, उस सिचुएशन से कुछ सीखें, समझें और आगे की तरफ बढ़ें। ठीक है, एक शायद आपकी खुद की आ, कुछ नेगेटिविटी भी हो सकती है और आपके खुद के कुछ ऐसे कहते हैं ना कि जब हम ज़रूरत से ज़्यादा कहीं अटैच्ड हो जाते हैं, ये खुद की नेगेटिविटी होती है जो हमें आगे नहीं बढ़ने देती है। <coughs> तो आपको ईश्वर को तो आगे बढ़ाना ही था, ठीक है, क्योंकि आपकी आपका जो जैसा नेचर था, जैसा स्वभाव था, अगर आप एक ही जगह में लटके रहोगे, एक ही जगह में घूमते रहोगे, तो फिर वहाँ पर क्या होगा, आपकी जर्नी तो आगे बढ़ ही नहीं सकती ना। तो कुदरत को तो आपको आगे की तरफ लेके जाना था ना, तो कहीं ना कहीं ईश्वर ने आपका, आपके जो भ्रम थे ना, आपका जो इल्यूजन था, वो आपके आपके सामने से पर्दा हटाया है। और जब आपके सामने से पिक्चर क्लियर हुई है, ठीक है, पिक्चर क्लियर क्या हुई है कि आप कमज़ोर नहीं हो, आप अकेले नहीं हो, आप बेचारे नहीं हो, आपको किसी की ज़रूरत नहीं है, आप अकेले ही सौ पे भारी पड़ सकते हो। एक आपके सामने से पर्दा हटाया है कुदरत ने, और यही आपकी भक्ति का फल है कि अपना जो स्टार्टिंग में कह रही हूँ वही एंड में आ चुका आपके लिए।
अब आप खुद पर विश्वास करते हो, अपने ऊपर विश्वास करते हो, ठीक है। अब आप पहले जैसे नहीं हो कि पहले जैसे आ, किसी की भी बातों में आ जाना, किसी भी नेगेटिविटी को ऑब्जर्व कर लेना, ठीक है। अब आप यूनिवर्स एंजल्स आपको आगे की तरफ ले जाना चाहते हैं। वो कह रहे हैं कि आपको स्ट्रेटजी बनानी है, आपको आगे की तरफ प्लानिंग करनी है, आपको अपनी डायरी में नोट बनाने हैं, क्योंकि समय समय का चक्र आपका घूम रहा है और ये आपकी भक्ति का फल है, ठीक है। ये आपकी भक्ति का फल है जो आपको मिलने वाला है। यहाँ पर मैं वो कहते हैं ना कि अभी तक जो बंद था, आप बढ़ नहीं पा रहे थे, एक्शन नहीं ले पा रहे थे या सोच नहीं पा रहे थे, दुविधा थी, कंफ्यूजन था, ये उसकी चाबी आपके हाथ में आने वाली है। ये की है ना, या आपको दी जा रही है। एंजल्स आपके साथ में है, एंजल्स आपको बहुत साइन देंगे, सपोर्ट करेंगे, गाइडलाइंस देंगे, आपको फर बहुत ज़्यादा मिलेंगे आने वाले टाइम में। और फर के रूप में आपको ये मैसेज है कि जब भी फर मिलेंगे ना, आपको ये नोटिस करना है कि कुछ अच्छा होने वाला है आपकी लाइफ में। ओके, तो होली स्पिरिट एक्सप्रेस मिरेकल्स, यहाँ मिरेकल्स था, यहाँ मिरेकल्स है, ठीक है। तो ये वो वही कार्ड आ गया है। इतने प्योर, इतने सच्चे, इतने ईमानदार आपकी भक्ति थी, आपका आपका दिल है ना सभी के लिए धड़कना, लेकिन कहीं ना कहीं किसी की वजह से या किसी की वजह से कह लो या समय कह लो कि कुदरत हमारे साथ हमारी परीक्षा लेता है, एक हमारी भक्ति की परीक्षा लेता है कि एक्चुअल में इस परेशानी में आपको डाला जाएगा तो आप कैसे रहने वाले हो। <coughs> तो ये वही है, आपको फिर से आपकी खुशियों के साथ, ठीक है, आपको दी जा रही हैं आपकी खुशियाँ, जिसको लेकर आप बहुत ज़्यादा खुश होने वाले हो, हैप्पी होने वाले हो, ठीक है। आपको बताया ही जा रहा है कि आपको हमेशा ये याद रखना है कि आप एक प्योर सोल हो, जो यहाँ पर लिखा हुआ मैं वही बता रही हूँ आपको, ओके, कि आप एक प्योर सोल हो। जितना ज़्यादा आप अपने जो आप हो नेचुरली जैसे कुदरत ने आपको बनाया है, ठीक है, ऐसी उसमें रहोगे तो आप, आपकी पता है वो एक पीठ है, आपकी एक नींव है, आपकी एक स्ट्रेंथ है वो। कभी भी अपनी सच्चाई से आप कौन हो कैसे हो कभी भी बदला नहीं है अपने आप को, क्योंकि आपकी सच्चाई आपकी बहुत बड़ी स्ट्रेंथ है, आपकी बहुत बड़ी ताकत है, ठीक है, जो आपको पीछे से स्ट्रॉन्ग करती है। हम्म, धर्मा अनफोल्डिंग, यहाँ पर अब आपको बोला जा रहा है कि आप, ये आपको याद रखना है कि अब आप ऐसी जर्नी पर हो, एक ऐसे रास्ते पर हो जहाँ पर आपको सिर्फ आगे की तरफ ही बढ़ना है, ठीक है। और जैसे जैसे आप आगे की तरफ बढ़ोगे वैसे वैसे आपको ये टाइम आपको, अम, ये टाइम ऐसा है जो आपको खुशियाँ दे रहा है, आपको पॉजिटिविटी दे रहा है। कर्मा जिसे कहते हैं ना, एक कार्मिक साइकिल एंड हुई है यहाँ पर किसी की, तो एक साइकिल एंड हो रही है और एक न्यू साइकिल आपकी स्टार्ट हो रही है। तो आपको बोला ही जा रहा है आपको आगे की तरफ बढ़ना है और जो आपको रास्ता खुशियाँ दे रहा है, पॉजिटिविटी दे रहा है, सक्सेस दे रहा है, नॉलेज दे रहा है, वही आपको खुशियाँ देगा। आप जितने स्ट्रांग हो ना उतनी ही आपके अंदर नॉलेज भी है, उतना ज्ञान बहुत ओल्ड सोल हो आप। Okay, intervention and purpose, the divine director. Okay, यहाँ पर ये कौन सी भक्ति का फल अब आपको मिलने वाला है? ये जो कुछ भी हुआ था ना, फिर वही कि आपकी भक्ति की परीक्षा ली जा रही थी डियर, कि एक्चुअल में आप ऐसे ही रहोगे जिस परिस्थितियों में भी आपको डाला जाएगा, जिस सिचुएशन में भी आपको डाला जाएगा, जैसे हो वैसे ही रहोगे कि अपने आप को बदल दोगे? हम्म, लेकिन आपने बदला नहीं अपने आप को।
बदला भी नहीं और बहुत सारे चेंजेस भी हुए हैं आपके अंदर, बहुत सारे बदलाव हुए हैं आपके अंदर। अब आप पहले जैसे नहीं हो, बल्कि उससे भी ज़्यादा स्ट्रोंग हो, पॉजिटिव हो, क्योंकि कुदरत ने जो कुछ भी किया वो उनकी मर्जी से हुआ, एंजल्स की मर्जी से हुआ है, ठीक है। क्योंकि वो आपको आपके लाइफ पर्पस से जोड़ना चाहते थे, आपको आगे की तरफ यहाँ पर बढ़ाना चाहते थे, किसी नेगेटिविटी से आपको निकालना चाहते थे, किन्हीं लोगों से आपको निकालना चाहते थे, ताकि आप अपने लाइफ पर्पस से जुड़ो और आप अपने खुद के रास्ते खुद चूज करो, ठीक है। तो ये आपकी भक्ति का ये फल आपको मिलने वाला है। मिरेकल्स हो रहे हैं, आपको आपकी लाइफ पर्पस से जोड़ा जा रहा है, आपका रूट चक्रा हील किया जा रहा है। अब आप अपने ऊपर बहुत ज़्यादा विश्वास करोगे, कॉन्फिडेंस हो रहा है, बहुत चेंज हुए हैं आपके अंदर, और आने वाला कल आपको बहुत कुछ खुशियाँ देने वाला है। ओके, तो मैं इस रीडिंग को यहीं पे क्लोज करती हूँ। आई होप आपसे रेजोनेट हो। अगर होती है तो please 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 like comment subscribe and thank you so much and bye.